Hello friends, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम दो most powerful electric three wheeler को कंपैरिजन करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, ये जानते हैं कौन सा कौन सा व्हीकल को हम कंपैरिजन में लेने वाले हैं इस वीडियो में। तो नंबर वन में है फ्रेंड्स, जो इंडस्ट्री में ज्यादा से ज्यादा पे लोड कैपेसिटी का हाई लोड जो Euler Motors का है। और सेकंड auto rickshaw लेते हैं फ्रेंड्स Omega Seiki की तरफ से Rage+ RapidEV. तो चलिए फ्रेंड्स, ये दोनों को कंपेरिजन करते हैं, देखते हैं इन दोनों व्हीकल में हमारे बजट फ्रेंडली कौन सा है और वैल्यू फॉर मनी कौन सा मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स, ये दोनों को हम कंपैरिजन में लेने का मकसद ये है कि फ्रेंड्स, ये दोनों भी देखने में भी लगभग सेम दिखते हैं और दोनों भी मेटल शीट से बने हुए हैं बॉडी के मामले में, और ये दोनों व्हीकल के अंदर fast charging का सपोर्ट है। देखेंगे फ्रेंड्स कितने टाइम में ये कितना चार्ज देते हैं हमें, और वीडियो थोड़ा लेंथी होगा तो भी पूरा वीडियो देख लेना, सब कुछ इस वीडियो में जान लेंगे आप। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी गुजारिश करूंगा, चैनल में है तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना और नीचे कमेंट कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मॉडल से शुरू करते हैं। Euler के HiLoad के अंदर चार कंटेनर मॉडल मिल जाते हैं आपको, और बाकी जो मोटर और बैटरी के मामले में सब कुछ सेम रहने का वाला है, लेकिन कंटेनर के मामले में पीछे जो कंटेनर होता है उसके मामले में आपको चार वेरिएंट मिल जाते हैं। और वहीं पे हमें omega rage+ rapid में हमें तीन वेरिएंट मिल जाते हैं, कंटेनर के मामले में दो वेरिएंट मिल जाते हैं, एक तीसरा वेरिएंट है वो Rage+ Frost के नाम से मिल जाता है। ये जो वेरिएंट है आपको वैक्सीनेशन ट्रांसपोर्ट करने या वेजिटेबल या फिश वगैरह जब मीट ट्रांसपोर्ट करते हैं तो जब काम आता है, क्योंकि इसके अंदर पीछे कंटेनर में आपको रिफ्रिजरेटर लगे मिलता है। डिजाइन के मामले में HiLoad के पास आपको फ्रंट में दो प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलेंगे जो इंडस्ट्री फर्स्ट 3 wheeler के अंदर मिलने वाले हैं, और, और पीछे के साइड आपको कुछ डिफरेंट लुक देने की कोशिश की है। यहाँ पे इस तरह से आपको डिजाइन देखने को मिलता है। और Rage+ RapidEV में आपको एज it is आपको अपे ऑटो का जो मॉडल देखने को मिलता है वही मिलता है, लेकिन यहाँ पे बॉडी के फ्रंट लुक में थोड़ा सा एरोडायनामिक का जो शेप देने की कोशिश की है। और यहाँ पे आपको हेलोजन लाइट मिलेंगे एज it is जो अपे ऑटो के अंदर आपको देखने को मिलता है। अपे ऑटो का जो डिजाइन, बॉडी का डिजाइन है सेम एज it is ये भी वैसे ही देखने को मिलता है। और यहाँ पे यार दोनों भी ऑटो मेटल शीट के बने हैं और कंटेनर भी और सामने की बॉडी और पीछे सब कुछ आपको मेटल से बने हुए मिलती है। और यहाँ पे हम कंटेनर का डायमेंशन की अगर बात की जाए तो फोर फीट आपको विड्थ मिलेगा और लंबाई में आपको छह फीट मिलने वाला है दोनों में भी। और HiLoad का जो क्लोजिंग कंटेनर की अगर बात की जाए तो हाइट में आपको 4.3 फीट कंटेनर मिलने वाला है। और साथ ही साथ यहाँ पे दोनों में भी 12 इंच के टायर्स देखने को मिलते हैं। और HiLoad के अंदर 190 mm का आपको ग्राउंड क्लियरेंस में देखने को मिलता है। और वहीं पे आपको Rage+ में आपको कोई बताया नहीं, अभी तक कहीं पे भी रिवाल्व नहीं किए हैं। और साथ ही साथ ग्रेडेबिलिटी की अगर बात की जाए तो HiLoad के अंदर आपको 21% का आपको ग्रेडेबिलिटी मिल जाता है। वहीं पे Rage+ RapidEV में आपको 16% का ग्रेडेबिलिटी मिल जाता है, जो कि हमें फ्लाईओवर चढ़ते हैं ना, चढ़ाव का जो होता है उसको ग्रेडेबिलिटी वहां पे काम आने वाली है। तो फ्रेंड्स अगर ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात की जाए तो HiLoad के अंदर आपको फ्रंट साइड में 200 mm का डिस्क ब्रेक दिखने को मिलता है, जो इंडस्ट्रियल फर्स्ट डिस्क ब्रेक इन्होंने प्रोवाइड किया है। और रेयर साइड आपको as it is drum brake मिलते हैं। और ये, ये तीनों ब्रेक आपको हाइड्रोलिक ऑपरेटर है और साथ ही साथ आपको मैकेनिकल हैंड ब्रेक मिलने वाला है आपको। वहीं पे अगर रेज प्लस में हम बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको ड्रम ब्रेक मिलने वाले हैं हाइड्रोलिक ऑपरेटिंग साथ और साथ ही साथ यहाँ पे भी आपको मैकेनिकल हैंड ब्रेक मिलने वाला है। अगर सस्पेंशन की हम बात की जाए तो फ्रेंड्स HiLoad के अंदर आपको hydraulic shock absorber helical spring के साथ मिल जाता है फ्रंट और रेयर के अंदर। वहीं पे अगर रेज प्लस की अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स यहाँ पे dampener helical spring front side मिल जाता है और रेयर साइड हमें लबर स्प्रिंग डम्पेनर के साथ मिल जाता है फ्रेंड्स। और साथ ही साथ रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात की जाए तो दोनों में भी अवेलेबल है ये, लेकिन यहाँ पे रेज प्लस में आपको 15 परसेंटेज चार्जिंग बैकअप मिल जाती है रीजनरेटिव ब्रेकिंग के सिस्टम के साथ। लेकिन यहाँ पे HiLoad के अंदर ये सिस्टम का कितना परसेंटेज हमको चार्ज मिलता है वो नहीं बताया इन्होंने। और ड्राइविंग मोड्स की अगर बात की जाए तो एज इट इज आपको HiLoad के अंदर रिवर्स, न्यूट्रल और फ्रंट मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे बूस्ट मोड नहीं मिलता है। लेकिन रेज प्लस रैपिड ईवी के अंदर आपको ये तीनों के साथ साथ बूस्ट मोड भी मिल जाता है और साथ ही साथ इमरजेंसी स्टॉपिंग सिस्टम का एक स्विच भी मिल जाता है, जो आपको गाड़ी में कुछ दिक्कत होती है तो ये बटन प्रेस करने पर सब कनेक्शन ऑफ हो जाते हैं। और इन सभी के साथ साथ दोनों के अंदर आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स ये तो थे छोटे मोटे जो रेगुलर हमें इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर मिलने वाले ऑप्शंस और specification कहा जाता है, लेकिन अभी हम कंपैरिजन करेंगे जो मेन specification है वो हमें क्या मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स शुरू करने से पहले मैं एक बात बता दूं फ्रेंड्स, ये दोनों पे भी इंडिविजुअल अलग अलग वीडियो बनाया हूं, उसके अंदर पूरा डिटेल के साथ आपको जानकारी मिल जाएगी। तो आपको अगर देखना चाहते हैं तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, यहाँ पे एक कार्ड में भी आप डाल दूंगा, वहां पे जाके देख लेना। तो चलिए फ्रेंड्स मेन specification है उनको कंपैरिजन करते हैं, देखते हैं किसके अंदर पावर ज्यादा मिलती है हमें। तो परफॉर्मेंस के मामले में हमें HiLoad में ज्यादा परफॉर्मेंस मिलता है। जैसे कि फ्रेंड्स आपको यहाँ पे व्हीकल का ग्रास वेट होने वाला है 1430 केजीज और साथ ही साथ हमें पेलोड कैपेसिटी मिल जाती है 688 केजी, जो इंडस्ट्री फास्ट व्हीकल है इतना पेलोड कैपेसिटी दे रही है। और साथ ही साथ हमें स्पीड मिल जाती है एज इट इज 42 से 45 किलोमीटर पर आवर मिल जाती है। और रेंज की अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स यहाँ सर्टिफाइड रेंज जो है वो 150 किलोमीटर है, लेकिन हमें रेंज ऑन रोड मिलने वाला है 110 से 120 किलोमीटर हमें रेंज देखने को मिलेगा। और हम रेज प्लस रैपिड ईवी में देखा जाए तो फिर से यहाँ पे हमें ओवरऑल व्हीकल का ग्रास वेट होने वाला है 960 केजी का मिलने वाला है हमें। और साथ ही साथ यहाँ हमें पेलोड कैपेसिटी 500 का मिलने वाली है और साथ ही साथ इसकी जो स्पीड होने वाली है वो कुछ ज्यादा मिल गई है, 50 किलोमीटर पर आवर आपको स्पीड देखने को मिलेगी। लेकिन यहाँ पे हमें रेंज जो है घट गई है, 90 प्लस किलोमीटर का हमें रेंज मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स इन सभी परफॉर्मेंस को देने के लिए जो मोटर होती है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स मोटर की बात की जाए तो हमें HiLoad के अंदर हमें 10.8 किलोवाट का पीक पावर मिल जाती है। वहीं पे अगर टोर्क की बात की जाए तो हमें 88.55 एनएम का टॉर्क हमें मिल जाता है। वहीं पे अगर हम रेज प्लस रैपिड ईवी की अगर बात की जाए तो हमें यहाँ पे 4.8 किलोवाट की मोटर के साथ साथ हमें 80 एनएम का टॉर्क मिलने वाला है। और हम इसको पावर देने का काम बैटरी करती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बैटरी के मामले में दोनों भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देने वाले हैं। तो बैटरी की अगर बात की जाए तो HiLoad के अंदर हमें 72 वोल्टेज की 12.4 किलोवाट की बैटरी हमें मिलने वाली है। और साथ ही साथ जो लिक्विड कूलिंग का सिस्टम है इसके अंदर जो इंडस्ट्री फर्स्ट 3 wheeler के अंदर लेके आया हुआ है इन्होंने। और साथ ही साथ यहाँ पे वाटर रेसिस्टेंट का सर्टिफिकेशन मिल जाता है आपको। अगर हम रेज प्लस रैपिड ईवी की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपको 7.5 किलोवाट की बैटरी मिलने वाली है और साथ ही साथ इसके अंदर लिक्विड कूलिंग सिस्टम तो नहीं है, लेकिन यहाँ वाटर रेसिस्टेंट है ये। अगर हम चार्जिंग टाइम की अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स दोनों में भी लगभग तीन से चार घंटे के अंदर अंदर नॉर्मल चार्जर जो घर में लगा के चार्ज करते हैं वहां पे आपको दोनों भी बैटरी फुल मिल जाती है तीन चार घंटे के अंदर अंदर। लेकिन यहाँ पे भी दोनों के अंदर fast charging का ऑप्शन अवेलेबल है। इस fast charging में डिफरेंस ये आता है फ्रेंड्स, जहां पे हमें HiLoad के अंदर अगर आप 15 मिनट चार्ज करेंगे तो 50 किलोमीटर का रेंज आपको मिल जाता है, लेकिन वहीं पे अगर Rage+ RapidEV की अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको 35 मिनट में 90 प्लस का रेंज आपको मिलने वाला है। लगभग दोनों भी सेम टाइमिंग में सेम चार्ज मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे Rage+ Rapid में आपको 10 इयर्स का बैटरी लाइफ मिलने वाला है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ दोनों की प्राइसिंग की अगर बात की जाए तो आपको HiLoad मिलने वाली है 3.5 लाख के अंदर आपको मिलने वाली है, जो व्हीकल आप शोरूम से ले सकते हैं। इसके अंदर वेरिएंट के हिसाब से कम ज्यादा हो सकता है। अभी फिलहाल ऑनलाइन में ये प्री बुकिंग चल रही है तो वहां से आप प्री बुक कर सकते हैं और आपको जनवरी के आसपास आपको डिलीवरी मिल जाएगी। वहीं पे Rage+ Rapid की अगर हम बात की जाए तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको थोड़ा अमाउंट ज्यादा पे करना पड़ेगा। यहाँ पे इसका जो प्राइस होने वाला है 3.59 लाख से शुरू होके 3.99 लाख तक जाने वाला है। शायद इसका वेरिएंट के हिसाब से प्राइस डिफाइंड होने वाला है। तो अगर आप यहाँ पे भी अगर प्री बुकिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे इन लोगों को कॉल करके या वेबसाइट में जाके आप प्री बुकिंग कर सकते हैं। लगभग एक महीने के अंदर अंदर आपको आपकी नई व्हीकल मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स इतना पैसा इतना ऑप्शन के साथ साथ हमें वारंटी की भी बहुत ज्यादा जरूरत होती है। देखना यह है कि फ्रेंड्स किसमें कितना वारंटी हमें मिलता है। वारंटी के मामले में HiLoad के अंदर आपको तीन साल की ओवरऑल व्हीकल का वारंटी मिल जाती है एटी थाउजेंड किलोमीटर के साथ साथ। अगर वहीं पे हमारे Rage+ Rapid की अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स यहाँ वारंटी के मामले में बहुत अच्छा काम किया है, बहुत यानी बहुत अच्छा काम किया इन्होंने। ओवरऑल व्हीकल के ऊपर आपको पांच साल की वारंटी मिलने वाली है और बैटरी के ऊपर छह साल की वारंटी मिलने वाली है। और साथ ही साथ इन्होंने पांच साल के अंदर अंदर अगर बेचना चाह रहे हैं तो बाईबैक गारंटी दिया हुआ है, वारंटी नहीं गारंटी दिया हुआ है इन्होंने। बाईबैक करेंगे कम से कम आपको एक लाख रुपया तो मिलने वाला है। और साथ ही साथ इन्होंने बैटरी के मामले में बहुत अच्छा काम किया है, क्योंकि यहाँ पे बैटरी का जो लाइफ साइकिल आपको टेन इयर्स का बताया गया हुआ है। HiLoad के अंदर आपको बैटरी के ऊपर परफॉर्मेंस का वारंटी भी इन्होंने दी है। अगर आपको बैटरी के मामले में कुछ परफॉर्मेंस कम ज्यादा हो रहा है तो आप जाके एक्सचेंज कर सकते हैं वारंटी के अंदर। तो फ्रेंड्स ये तो थे हमारे मेन specification. आप बता दीजिए कमेंट में कौन सा बेस्ट आपको लगा है। लेकिन हमें यहाँ पे एक्स्ट्रा फीचर के बारे में भी हम बात करते हैं ना हमेशा, तो इस वीडियो में भी हम एक्स्ट्रा ऑप्शन के बारे में दोनों के अंदर कंपैरिजन करेंगे फ्रेंड्स। एज it is आपको रेगुलर वीडियो के अंदर हम कंपैरिजन करते हैं तो वैसे ही यहाँ पे भी मिलने वाला है। तो यहाँ पे आपको 12 वाट्स का मोबाइल चार्जर यहाँ पे HiLoad के अंदर मिलता है, लेकिन Rage+ Rapid में आपको देखने को नहीं मिलता है। वहीं पे अगर जीपीएस की अगर बात की जाए तो HiLoad के अंदर आपको जीपीएस मिल जाता है जो आपके व्हीकल को ट्रैक कर सके आपके मोबाइल के जरिए। और साथ ही साथ आपको लॉकेबल जो ग्लो बॉक्स मिलता है वो दोनों में भी मिलता है। और मोबाइल ऐप की अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स आपको HiLoad के अंदर आपको ऐप देखने को मिलता है। वहीं पे आपको Rage+ Rapid में आपको बैटरी चार्जिंग के लिए आपको यहाँ पे इंस्टा चार्ज जो आप फोन करके या बुक करके आप आपके इमरजेंसी टाइम में आपके पास मंगा के चार्ज कर सकते हैं और यहाँ पे कलर्स की अगर बात की जाए तो फ्रेंड्स आपको HiLoad के अंदर एक ही कलर का वेरिएंट देखने को मिलता है, लेकिन आपको कलर वेरिएंट बहुत चाहिए तो यहाँ पे आप रेज प्लस रैपिड के अंदर आप जा सकते हैं। यहाँ पे पांच कलर वेरिएंट है और साथ ही साथ अगर बल्क में आप खरीदना चाह रहे हैं तो यहाँ पे आपके हिसाब से भी कलर कस्टमाइजेशन करके आपको दिया जाता है। इनके अलावा भी हम कंपैरिजन करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे दोनों में भी पैसेंजर ऑटो अभी तक रिलीज नहीं हुए, लेकिन इन फ्यूचर में ला सकते हैं दोनों भी। डिजाइन के मामले में मैं कहूंगा अगर आप एपे के बड़े फेवरेट है तो आप रेज प्लस रैपिड को आप एज इट इज पसंद करेंगे, लेकिन यहाँ पे HiLoad के अंदर पीछे के साइड थोड़ा डिफरेंस देने की कोशिश की है और यहाँ पे खुला खुला महसूस होगा। टेल लैम्प के लिए आपको इंडिविजुअली सेपरेट से बना के दिया हुआ है डिजाइन। और यहाँ पे डैशबोर्ड की अगर बात की जाए तो दोनों में भी बेसिक सा डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको ऑप्शन शो होंगे जो बैटरी होगा और आपको चार्जिंग का टाइमिंग और या स्पीड और कुछ इंडिकेटर्स जो वो आपको ऑटो के अंदर कुछ प्रॉब्लम आते तो यहाँ पे दिखाई देगा। और यहाँ पे फ्रेंड चार्जिंग का जो सॉकेट है वो रेज प्लस रैपिड के अंदर आपको बेहतरीन देखने को मिलता है। जैसे एज इट इज आजकल इलेक्ट्रिक कार में या दूसरे व्हीकल्स में आ रहे हैं वैसे ही यहाँ पे मिलेगा, लेकिन HiLoad के अंदर आपको थोड़ी दिक्कत आने वाली है क्योंकि नीचे बैठ के आप चार्ज लगाना पड़ता है आपको। अगर ओवरऑल जो बेस्ट व्हीकल का अगर बात की जाए तो मेरे ओपिनियन में HiLoad जब बेस्ट होगा, क्योंकि यहाँ पे आपको प्राइसिंग भी कम होगी रेज प्लस रैपिड से कंपैरिजन करेंगे तो, और साथ ही साथ यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस भी ज्यादा मिल रहा है और साथ ही साथ यहाँ पे आपको पेलोड कैपेसिटी भी ज्यादा मिल रही है जो हमारे लिए बहुत जरूरी है। और साथ ही साथ आपको यहाँ पे fast charging का भी ऑप्शन मिल जाता है और, और बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल है इसके अंदर जो पहली बार इन्होंने इन्वेंट किए हुए हैं, जैसे डिस्क ब्रेक हो गया फ्रंट व्हील में। और हम रेज प्लस रैपिड की अगर बात की जाए तो यहाँ पे बैटरी के मामले में बहुत अच्छा काम किया है इन्होंने और यहाँ पे fast charging का भी सपोर्ट दिया हुआ है और कलर के वेरिएंट्स भी आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं जो आपके हिसाब से चूज कर सके। और परफॉर्मेंस के मामले में थोड़ा पीछे रह जाता है क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मोटर भी कम देखने को मिल रही है और साथ ही साथ आपको रेंज भी कम देखने को मिल रहा है। ये तो मेरा ओपिनियन था, अदरवाइज आपको जो सही लगा आपके हिसाब से आप चूज कर सकते हैं। मेरे ओपिनियन में HiLoad is the best अपने प्राइसिंग के हिसाब से। तो फ्रेंड्स इस कंपैरिजन में कौन से व्हीकल आपको पसंद आई है आप नीचे कमेंट कर दीजिए और मिलते हैं अगली वीडियो में। Until then bye bye and see you soon. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लास्ट में आप चैनल को सब्सक्राइब करके निकल जाना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Until then bye bye and see you soon.